हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Rahul Gupta. मैं MPPSC 2017 बैच से सिलेक्टेड हूँ। आज हम बात करेंगे आने वाले पीएससी के प्री के एग्ज़ाम के बारे में। एग्ज़ाम बहुत पास है और सिलेबस बहुत है, तो मेरी छोटी सी कोशिश है कि मैं सिलेबस के बारे में और उसके सोर्सेस के बारे में, जो क्रेडिबल सोर्सेस हैं और जहाँ से सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछे जाने की संभावना होती है, उसके बारे में हम डिस्कस करें। तो अगर हम सिलेबस पर नज़र डालें तो हमारे पास कुल टेन यूनिट्स हैं और उम्मीद की जाती है कि आयोग हर एक यूनिट से दस क्वेश्चन पूछेगा, तो ten into ten that is hundred question पूछे जाने की संभावना है। सबसे पहले हम बात करेंगे यूनिट नंबर सिक्स की, और मेरी कोशिश ये रहेगी कि मैं हर एक यूनिट पर एक वीडियो बनाऊं और जैसे कि हिस्ट्री है, पॉलिटी है, ज्योग्राफी है, एमपी का ज्योग्राफी है, पॉलिटिकल क्या हिस्ट्री रहा है मध्य प्रदेश का, या करंट अफेयर्स है, या आप बात करें आप एनवायरनमेंट की बात करें, या आप साइंस एंड टेक्नोलॉजी की बात करते हैं, तो किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और क्या-क्या सोर्सेस हैं इनको पढ़ने के लिए, सबसे अच्छे सोर्सेस क्या हो सकते हैं, उसके लिए मेरी कोशिश है कि मैं हर एक सब्जेक्ट पे, हर एक टॉपिक पे एक वीडियो आपके लिए बना के दूं। सबसे पहले आज हम बात करने वाले हैं यूनिट नंबर सिक्स की, जो आपका सिलेबस है और उसमें जो दिया गया है भारत का संविधान, शासन प्रणाली एवं अर्थव्यवस्था। यूनिट सिक्स का सब टॉपिक है भारत शासन अधिनियम 1919 एवं 1935, government of India act 1919 and 1935। इन दोनों एक्ट्स के आपको मेन मेन प्रोविजंस पढ़ना है, जैसे कि 1919 वाले एक्ट को हम मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार कहते हैं। और क्या हुआ, स्टेट के सब्जेक्ट्स को दो भागों में बांटा गया, ट्रांसफर्ड और रिजर्व्ड, जिसे हम हस्तांतरित और आरक्षित विषय भी कहते हैं। तीसरी महत्वपूर्ण बात क्या थी, वो ये थी कि पब्लिक सर्विस कमीशन का गठन किया गया, जो कि बाद में ली कमीशन ने जिसको रिकमेंड भी किया। उसके बाद आता है 1935 का एक्ट, इसके द्वारा अखिल भारतीय संघ की स्थापना की बात कही गई। सेंट्रल में भी, यूनियन में भी सब्जेक्ट्स को दो भागों में डिवाइड किया गया। हाँ, वो बात अलग है, वो कभी लागू नहीं हो सका। तीसरा क्या है, 1858 में भारत परिषद बनाई गई थी, उसको डिसॉल्व कर दिया गया, उसको न्यूट्रलाइज कर दिया गया, ख़त्म कर दिया गया कि इस तरह की कोई संस्था भारत में नहीं होगी। तो इन एक्ट्स के मेन मेन प्रोविजंस आपको लक्ष्मीकांत से कवर करना है, दो दो चार चार पॉइंट पढ़ना है, बेसिक क्वेश्चंस आते हैं और वो सॉल्व करने होते हैं। उसके बाद बात करते हैं हम संविधान सभा के बारे में, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के बारे में। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के कितने मेंबर्स थे संविधान सभा में, पहली मीटिंग कब हुई, किसने चेयर किया उसको, और इनका इलेक्शन किस तरीके से हुआ संविधान सभा का, किस कमीशन की रिकमेंडेशन पर संविधान सभा बनाई गई, पंडित नेहरू का क्या योगदान था उद्देश्य प्रस्ताव में। तो बेसिक चीज़ें आपको यहाँ से कवर करना है। उसके बाद इसी में कमेटीज़ आएंगी, मुख्य आठ समितियाँ कौन-कौन सी थीं, सब कमेटीज़ कौन-कौन सी थीं, वो भी आपको देखना है। इसके बाद आते हैं हम, जो मेन चीज़ है वो है संघीय कार्यपालिका, राष्ट्रपति एवं संसद, प्रेसिडेंट एंड पार्लियामेंट। संघीय कार्यपालिका में आपको कंपेयर करना है स्टेट की कार्यपालिका से संघ की कार्यपालिका का। और प्रेसिडेंट से आप मानिए एक से दो क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं, हर साल पूछे जाते हैं। जैसे कि प्रेसिडेंट का निर्वाचन कैसे होता है, इनको ओथ कौन दिलाता है, इनकी पावर्स क्या क्या हैं। पावर्स में आप देखिए कि इनकी विधायी शक्तियाँ क्या हैं। विधायी शक्तियों में सत्र को बुला सकते हैं, सत्र को समाप्त कर सकते हैं, लोकसभा को विघटित कर सकते हैं। उसके बाद इनकी कार्यकारी शक्तियाँ कौन-कौन सी हैं, जैसे बड़े-बड़े ऑफिसर्स को अपॉइंट करता है राष्ट्रपति हमारे यहाँ पर, और प्राइम मिनिस्टर को अपॉइंट करते हैं, और प्राइम मिनिस्टर की रिकमेंडेशन पे अन्य मिनिस्टर्स को भी अपॉइंट करता है ये। तो ये इनकी कार्यकारी शक्तियाँ हैं। कुछ वित्तीय शक्तियाँ कौन-कौन सी हैं, जैसे कि बजट के बारे में प्रेसिडेंट का क्या कंट्रीब्यूशन रहता है, या हम कहें वित्त विधेयक के बारे में, धन विधेयक के बारे में, मनी बिल, इन सबको बेसिक चीज़ें इसके बारे में आपको देखना है। आपातकालीन शक्तियाँ कौन-कौन सी, इमरजेंसी पावर्स हैं, तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ, ये तीनों आर्टिकल बहुत ज़रूरी हैं, ये आपको बहुत अच्छे से मालूम होना चाहिए। वीटो पावर्स की बात आती है प्रेसिडेंट की, एब्सोल्यूट वीटो क्या है इसका, सस्पेंसिव वीटो क्या है, पॉकेट वीटो क्या है, और पॉकेट वीटो कभी किसी प्रेसिडेंट ने यूज़ किया है क्या, किसने किया है, उस समय प्राइम मिनिस्टर कौन थे, सरकार किसकी थी, मुद्दा क्या था, ये सब आपको एक, एक, एक फ्रेम इसमें, ये सब आपको एक, एक पेज में फ्रेम करना है। Powers and veto powers of president. इसके बाद हम बात करते हैं प्रेसिडेंट की ऑर्डिनेंस पावर क्या क्या है और ये गवर्नर से किस तरह अलग है। राज्य में राज्यपालों के पास जो अध्यादेश जारी करने की शक्ति है वो राष्ट्रपति के अध्यादेश जारी करने की शक्ति से किस तरह से अलग है। और ठीक है, ये हो गया। फिर हम आते हैं सबसे महत्वपूर्ण पार्ट पूरे पॉलिटी का, वो है पार्लियामेंट। पार्लियामेंट में आपको देखना है कि लोकसभा, राज्यसभा, इनके मेंबर्स कैसे इलेक्ट होते हैं और लोकसभा अध्यक्ष की क्या शक्तियाँ हैं, राज्यसभा के सभापति की क्या शक्तियाँ हैं, किचन कैबिनेट किसे कहते हैं, संसद के प्रस्ताव कौन-कौन से होते हैं, संसद के सत्र कौन-कौन से होते हैं, उसके बाद राज्यसभा को स्पेशल पावर कौन-कौन सी है। बेसिक बेसिक चीज़ें हेडिंग उठा के उनके जो फैक्चुअल क्वेश्चंस जो आयोग पूछता है अभी तक और आगे क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं वो आपको सभी इस बुक में मिल जाएंगे, आसानी से मिल जाएंगे। ये सब कवर करना है आपको। इसके बाद सिलेबस का पार्ट है संवैधानिक संशोधन के बारे में आपको देखना है कि कुछ संशोधन संसद के सदस्यों के विशेष बहुमत से होते हैं, स्पेशल मेजॉरिटी से होते हैं, कुछ सामान्य बहुमत से ही होते हैं, उसको आपको अलग-अलग करना है। संवैधानिक संशोधन कौन-कौन से अभी तक हुए हैं ये भी महत्वपूर्ण है, जैसे forty second constitutional amendment act 1976, जिसे हम मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं, बहुत अच्छे से करना है। Forty fourth constitution amendment act 1978, ये सब चीज़ें आपको कवर करना है। इसके बाद सिलेबस में जुडिशियल सिस्टम की बात की गई है, सुप्रीम कोर्ट की बात की गई है, स्टेट हाई कोर्ट्स की बात की गई है। इसमें हमें देखना है कि सुप्रीम कोर्ट का गठन कब हुआ, कैसे हुआ, कितने जजेज हैं, उनकी क्या पावर्स है, और क्या क्या अधिकारता है उन उसके बाद कितने हाई कोर्ट्स हैं, हाई कोर्ट्स का ज्यूरिडिक्शन क्या है, कुछ हाई कोर्ट्स ऐसे हैं जो एक से अधिक स्टेट्स में उनका ज्यूरिडिक्शन है। और अब चूँकि हम MPPSC का पेपर दे रहे हैं तो एमपी हाई कोर्ट के बारे में हमें इसकी बेंचेस कहाँ कहाँ पर हैं, अभी chief justice of high court Madhya Pradesh high court कौन है या पहले कौन कौन रहे हैं, तो इसके बारे में बेसिक आउटकम आपको मालूम होना चाहिए। ये छोटे छोटे टॉपिक्स हैं, मुझे लगता है कि पाँच से छः दिन में या चार से पाँच दिन में आप इसको आसानी से कवर कर सकते हैं और आठ से दस क्वेश्चंस आप बहुत ईजीली सॉल्व कर सकते हैं MPPSC के प्रीलिम्स एग्जाम में। अच्छे से पढ़ेंगे तो आपको मेंस में भी काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। Thank you.